दोस्तों, सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube channel Afzal LLB को और दबाइए बेल आइकॉन अपडेट हर नया वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे FIR की कि FIR क्या है और आप अगर उत्तराखंड से हैं या फिर उत्तराखंड के किसी भी थाने में आपके खिलाफ कोई भी FIR दर्ज हुई है तो कैसे आप अपने मोबाइल से, अपने लैपटॉप से या फिर अपने कंप्यूटर से घर पर ही डाउनलोड कर सकते हैं। कहीं पर भी आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी पुलिस स्टेशन में चक्कर लगाने की ज़रूरत नहीं है, किसी वकील के चक्कर में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने मोबाइल से ही FIR download कर सकते हैं। किसी ने आपके ख़िलाफ़ कोई भी शिकायत की है, आप जानना चाहते हैं या फिर देखना चाहते हैं कि किसी ने आपके ख़िलाफ़ कोई रिपोर्ट दर्ज की है या नहीं की है, तो आप बड़ी ही आसानी से इस तरीके से चेक कर सकते हैं कि आपके ख़िलाफ़ कोई रिपोर्ट दर्ज हुई है या नहीं हुई है। अगर हुई है तो क्या रिपोर्ट दर्ज कराई गई है, किसने दर्ज कराई है, वो सारा कुछ जान सकते हैं इस तरीके से। तो अगर आप उत्तराखंड से हैं तो इस वीडियो को ज़रूर देखिए। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए चलता हूं अपने मोबाइल की स्क्रीन की तरफ।
अपने मोबाइल से FIR download करने के लिए आपके पास दो तरीके हैं। पहला है इंटरनेट ब्राउज़र के द्वारा। अगर आप अपना मोबाइल यूज़ करते हैं या फिर कंप्यूटर से FIR download करना चाहते हैं तो आप इंटरनेट ब्राउज़र के द्वारा भी FIR download कर सकते हैं। दूसरा है ऐप के ज़रिए। ऐप के ज़रिए भी आप जो है FIR download कर सकते हैं। तो पहला मैं तरीका आपको बता रहा हूँ जो ज़्यादा यूज़ होता है अगर आप कंप्यूटर से या फिर अपने मोबाइल से FIR download करना चाहते हैं तो। इसके लिए आपको अपने इंटरनेट ब्राउज़र में जाना होगा, जो भी आप ब्राउज़र यूज़ करते हैं अपने कंप्यूटर में या फिर अपने लैपटॉप में या फिर अपने मोबाइल में। तो यहाँ पर मैं गूगल क्रोम ओपन कर लेता हूँ और यहाँ पर ये एक वेबसाइट यहाँ पर ओपन है, uttarakhandpolice.uk.gov.in। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये वेबसाइट आपको अपने मोबाइल में ओपन कर लेनी है। देख लीजिए कुछ इस तरह से ये ओपन होगी। यहाँ पर इसका लोगो दिख रहा है और ये उत्तराखंड पुलिस की ऑफिशियल वेबसाइट है, कोई ऐसी फर्जी या कोई ऐसी वैसी वेबसाइट नहीं है, ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। और ये गवर्नमेंट वेबसाइट है। तो ये देख लीजिए कुछ इस तरह से ये वेबसाइट ओपन होगी और यहाँ पर आप देख लीजिएगा, यहाँ पे लिखा हुआ है विजिट वेबसाइट, तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक कर देंगे तो आपको जो भी FIR, अगर आपको मान लीजिए कि FIR number पता है तो यहाँ पर आप FIR का नंबर लिख देंगे। एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए कि जो FIR number होता है, जिसको हम क्राइम नंबर भी बोलते हैं, जिसे हिंदी में अपराध संख्या बोलते हैं। मान लीजिए कि हमको FIR number 7 download करना है। I mean 7 हम कैसे लिखेंगे, 4 अंकों के फॉर्मेट में लिखेंगे। तो 1 मिनट में आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, 0 0 0 उसके बाद 7, ठीक है, जैसे कि यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, 4 अंकों में क्राइम नंबर 7 है यहाँ पर। अब यहाँ पर ये FIR कब <clears throat> जो है रजिस्टर हुई है, वो डेट लमसम टाइम में लिखेंगे। हमें नहीं पता है, लेकिन हमें मालूम है कि ये जनवरी सन 2021 में ये रजिस्टर हुई थी, थाने में दर्ज कराई गई थी। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं, यहाँ पर हम सेलेक्ट कर लेते हैं जनवरी। ये मैंने जनवरी का महीना सेलेक्ट किया, पहली तारीख से 1/1 सन 2021 से कब किसके बीच हो सकती है, ये हो सकती है चलिए मैंने लगभग 28/1 के बीच में ये FIR download हो सकती है, या फिर मैं और भी कोई टाइम ऐड कर देता हूँ, जैसे कि लगभग 20 कर देता हूँ, ठीक है, 20/1 मान लीजिए कि इन 20 दिनों के अंदर ये FIR download हुई है। 1/1 सन 2021 से लेकर के 20/1 सन 2021 के बीच में ये FIR download मतलब कि दर्ज हुई है ये FIR, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिएगा, यहाँ पर मैंने प्राथमिक संख्या जिसके हम FIR number बोलते हैं वो मैंने डाल दिया है। यहाँ पर मैंने लमसम डेट डाल दी है कि इसके बीच में ये FIR download FIR दर्ज कराई गई है। अब ज़िला कौन सा है, तो यहाँ पर मैं चयन करें पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर ज़िला ले लेते हैं। ज़िला है नैनीताल मान लीजिए, ठीक है। अब ज़िला नैनीताल का कौन सा पुलिस स्टेशन है जिसमें ये FIR दर्ज हुई है, तो यहाँ पुलिस स्टेशन वाले कॉलम पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर पुलिस स्टेशन हम जो है चूज़ कर लेते हैं, हम ले हल्द्वानी, ठीक है। ये हमने डाल दी सारी डिटेल भर के। सिर्फ हमें 4 चीज़ें ऐड करनी है, crime number, lump sum date, जिला और पुलिस स्टेशन, ये डाल दिया। अब हम क्लिक करेंगे किस पर, खोजें। तो चलिए हमने इस पर क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक बार देख लीजिएगा, ये हमें कुछ रिकॉर्ड दिखा रहा है सन 2016 से। सन 2016 में FIR दर्ज हुई है इस डेट में, सन 2007, सन 2017 में भी FIR दर्ज हुई है इस डेट में हुई है, ठीक है, इतने बजे हुई है। एस और क्राइम नंबर 7 सन 2019 में भी एक FIR दिखा रहा है, मतलब कि 7 FIR पिछले 5 साल का हमें ये रिकॉर्ड दिखा रहा है कि पिछले 5 साल में क्राइम नंबर यानी कि FIR number 7 की इन इन डेटों में FIR दर्ज हुई है और उसका टाइम भी इसमें शो कर रहा है। अब मान लीजिए हमें तो ज़रूरत है सन 2021 की, हमें तो 21 की FIR की ज़रूरत है, तो वो सबसे नीचे लिखी हुई है 7 सन 2021, ये दो तारीख में FIR दर्ज हुई है, 2/1 सन 2021 में 1:49 पे, ठीक है, हल्द्वानी थाने में दर्ज हुई है। और ये शिकायतकर्ता कौन है, जमाल हुसैन सिद्दीकी, इन्होंने ये FIR दर्ज कराई है, ठीक है। अगर हम FIR को जनरली ऐसे ही रीड करना चाहते हैं, उसका मेन जो होता है ना मेन स्टोरी होती है, अगर उसको हम रीड करना चाहते हैं तो आप यहाँ अधिक जो लिखा हुआ है इस पर आप क्लिक करके आप उसको रीड कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए कि मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ, अधिक यहाँ लिखा हुआ है, दिखा देता हूँ एक बार। देखिए ये अधिक लिखा हुआ है, इस पर मैं क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख लीजिएगा ये उसकी एक स्टोरी आ गई कि इस स्टोरी के बेस पर FIR दर्ज कराई गई है। अब मुझे स्टोरी से मतलब नहीं है, मैं चाहता हूँ कि पूरी FIR ही मैं डाउनलोड करना चाहूँगा। तो यहाँ पे देखिए लास्ट में एक ऑप्शन आ रहा है, देखिए हर एक के आगे आ रहा है, जो भी आप जिस साल की भी FIR download करना चाहते हैं, 7 सन 21 जो हम इसको ही डाउनलोड करना चाहते हैं, तो कि लास्ट में यहाँ पे लिख के आ रहा है प्राथमिक देखें, देख लीजिएगा। तो हमें तो सबसे लास्ट में ही डाउनलोड करनी है, तो सबसे लास्ट वाले कॉलम पे हमने क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पर कुछ इस तरह से ये शो होगा, यहाँ पर FIR show नहीं होगी। लेकिन आपको शो नहीं करनी है, आपको तो डाउनलोड करनी है। तो आप क्या करेंगे, आप ये मत देखें कि यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा है, मतलब कि FIR show नहीं हो रही है, तो आप इसको इग्नोर करें। आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए सेव का एक बटन आ रहा है ऊपर, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला ग्रीन वाला, आप एक बार बड़ा करके मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वाला जो आपको बटन दिख रहा होगा, इस बटन पर आपको क्लिक करना है। एक बार मैं छोटा भी करके दिखा देता हूँ ताकि कन्फ्यूज़न किसी भी प्रकार से ना हो। आपने समझ लिया, इस वाले बटन पर आपको क्लिक करना है। तो चलिए मैं इस पर एक बार क्लिक कर देता हूँ। फिर मैं क्लिक करता हूँ PDF पर। मैंने PDF पे क्लिक कर दिया, देखिए यहाँ सेव का बटन आ गया। तो चलिए मैं इसे सेव कर लेता हूँ। जैसे ही मैंने ये किया तो देखिए मोबाइल में डाउनलोड हो गई, और डाउनलोड होने के बाद ये डिस्प्ले पर ये शो हो गई है। देखिए FIR ये डाउनलोड हो चुकी है, first information report under section 154 CrPC, ठीक है। और किन सेक्शनों में है ये FIR, यहाँ पर इसके सेक्शन यहाँ शो हो रहे हैं। FIR number यहाँ लिख के आ गया है 0007, जिला नैनीताल, पुलिस स्टेशन हल्द्वानी, ठीक है। और टाइम और समय यहाँ पर आ गया है सन 2021, ये सारा कुछ यहाँ पर लिख के आ गया है। अब हम एक्यूज्ड के देखते हैं कि इसमें कितने लोग एक्यूज्ड हैं। तो ये चीज़ आप कैसे जान पाएंगे, इसके लिए जानने के लिए आपको कॉलम नंबर 7 पे जाना पड़ेगा। यहाँ पर आप देखिए पॉइंट 7 पे यहाँ पे लिखा हुआ है डिटेल ऑफ नो, ठीक है, suspected unknown accused with full particulars. तो देखिए राहुल इसमें एक्यूज्ड है, टीटू एक्यूज्ड है, अंकित एक्यूज्ड है, ठीक है। इनका कोई उपनाम है तो वो यहाँ डिटेल आ जाती है। अगर इनके किसी रिलेटिव का कोई नाम अगर पुलिस को पता चलता है तो वो यहाँ ऐड कर दिया जाता है, या फिर इनका जो भी एड्रेस है तो वो इनका एड्रेस यहाँ पर ऐड हो गया है। तो ये लोग इसमें आरोपी हैं। तो इस तरह से आप FIR देख सकते हैं और किस मामले में आपको जो है FIR दर्ज कराई गई है तो आप सेक्शन के अकॉर्डिंग आप समझ सकते हैं कि ठीक है कि किस मारपीट के मामले में, गाली गलौज, जान से मारने की धमकी के संबंध में ये FIR दर्ज हुई है। तो जो अब उन्होंने क्या दर्ज कराया है तो ये आपको मिलेगा जो है सीरियल नंबर 17 पे देखिए, यहाँ लिखिए फर्स्ट इन्फॉर्मेशन कंटेंट, किस आधार पर ये FIR दर्ज कराई गई है। तो यहाँ पर पूरा मैटर लिखा हुआ है कि उसने क्या घटना बताई है, तो वो सारा आप यहाँ से रीड कर सकते हैं और रीड करके आप समझ सकते हैं कि उसने क्या स्टोरी लिखाई है। ठीक है, तो इस तरह से आप बड़ी ही आसानी से FIR download कर सकते हैं अपने मोबाइल से या फिर अपने कंप्यूटर से या फिर लैपटॉप से। ये तरीका तो आपने समझ लिया। अब मैं बात करता हूँ दूसरे तरीके के बारे में। तो चलिए यहाँ पर मैं बैक कर लेता हूँ एक मिनट के लिए। ये मैंने यहाँ पर बैक कर लिया। अब मैं चलता हूँ प्ले स्टोर में, और अगर आप अपने मोबाइल से ये FIR download करना चाहते हैं तो आपको लिखना पड़ेगा उत्तराखंड पुलिस ऐप। जब आप ये यहाँ पर ये क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख लीजिएगा देवभूमि करके एक ऐप आपको अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। जब आप इसे इंस्टॉल कर लेंगे तो आपको सबसे पहले, अगर आपने अब तक इसे इस्तेमाल नहीं किया है तो यहाँ पर आपको यूज़र रजिस्ट्रेशन, आपको यहाँ पर एक रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। ठीक है, तो इसके लिए आपके पास कोई आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड, वोटर कार्ड कुछ भी हो तो उसके ज़रिए आप अपना मोबाइल नंबर, अपना नाम, ठीक है, अपनी ईमेल आईडी और एक पासवर्ड चूज़ करके आप जो है अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, जिसमें आपको एक यूज़र आईडी मिल जाएगी और एक पासवर्ड मिल जाएगा। उसको यहाँ पर आप ऐड करके इस ऐप में आप लॉगिन कर सकते हैं। ठीक है, तो वो भी मैं एक बार बता देता हूँ। अगर आप मान लीजिए कि यहाँ पर आप पासवर्ड बना चुके हैं अपना, तो जब आप इस ऐप को ओपन करेंगे तो ये कुछ इस तरह से ये ओपन होगा। ओपन होने के बाद जब आप इस पर रजिस्ट्रेशन के लिए क्लिक करेंगे तो ये फॉर्म आपको शो होगा। ठीक है, ये चीज़ आपको यहाँ पर आपको ये रजिस्टर करना है, अपना नाम डालना है, पेरेंट्स नेम डालना है, सिलेक्ट अपना जेंडर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालनी है, मोबाइल नंबर डालना है, ईमेल आईडी डालनी है, अपना स्ट्रीट विलेज आपको डालना है, अपना जो भी एड्रेस है वो आपको यहाँ पर ऐड कर देना है, इंडिया लिखा हुआ है, अपना स्टेट चूज़ करना है, इसमें आप किस राज्य से हैं, आपका डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, पुलिस स्टेशन आपका कौन सा पड़ता है, वो सारी डिटेल्स आपको इसमें फिल कर लेनी है। ठीक है, उसके बाद क्या है कि आपको अपना फ़ोटो चाहे तो आप डायरेक्ट इस पर क्लिक करके अपना फ़ोटो ले सकते हैं, या फिर अगर आपके मोबाइल में कहीं सेव है तो ब्राउज़र फ़ोटो फ्रॉम गैलरी इस पर क्लिक करके आप अपने मोबाइल से भी जो आपके स्टोरेज में है उस फ़ोटो को यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद कोई भी आपका आइडेंटिटी प्रूफ, ठीक है, आईडी जैसे कि पैन कार्ड हो गया, वोटर कार्ड हो गया, आधार कार्ड हो गया, पासपोर्ट हो गया, ड्राइविंग लाइसेंस हो गया, तो ये इस टाइप का कोई भी डॉक्यूमेंट आपको एज ए आईडी प्रूफ इसमें ऐड करना पड़ेगा। तो मान लीजिए कि आप पासपोर्ट लगा रहे हैं तो पासपोर्ट आपने लिख दिया, या फिर डीएल या फिर पैन कार्ड वगैरह लगा रहे हैं तो उस पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। और उसके बाद वो जो भी आप डॉक्यूमेंट यूज़ कर रहे हैं उसका आईडी नंबर आपको लिखना है। जैसे कि पैन कार्ड का परमानेंट अकाउंट नंबर होता है, तो वो ऐसे ही हर डॉक्यूमेंट का, हर एक आईडी का एक यूनिक नंबर होता है, वो आपको यहाँ पर ऐड करना है। उसके बाद उस डॉक्यूमेंट की जो भी है, पासपोर्ट है, वोटर कार्ड है, उसकी आपको अगर फ़ोटो लेना चाहते हैं तो टेक इमेज पर आपको क्लिक करके उसका फ़ोटो लेना होगा। अगर आपके मोबाइल में पहले से वो पड़ा हुआ है आपकी मेमोरी में, सिस्टम की मेमोरी में, तो ब्राउज इमेज फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करके आप जहाँ पर भी वो आपके मोबाइल में सेव है, कंप्यूटर में सेव है, तो इस पर आप क्लिक करके जो है उसको सिलेक्ट करके यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। उस पर आप उसके बाद आपको कंटिन्यू कर देना है। तो इस तरह से आप रजिस्ट्रेशन कर पाएंगे। जब रजिस्ट्रेशन कर लेंगे तो इसके बाद जब आप अपनी आईडी, जो भी आपको आईडी मिली हुई है और जो भी आपको पासवर्ड मिला हुआ है, उस पर जब आप क्लिक करके लॉगिन कर लेंगे, क्योंकि फिर आपको रजिस्ट्रेशन करने की ज़रूरत तो है नहीं, तो ये सारे जब फॉर्मेलिटीज़ आप कंप्लीट कर लेंगे तो कुछ इस तरह का ये ओपन हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप बहुत सारी सर्विसेज आपको मिलेंगी। इसमें है एक व्यू FIR। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप यही सारी डिटेल डाल करके बड़ी ही आसानी से FIR download कर सकते हैं।
So guys, I hope you like this video. अगर फिर भी कोई कंफ्यूजन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे द्वारा अपलोड की हुई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए मिलता हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।